Hello dear student, welcome to life science concept. तो स्टूडेंट, प्रीवियस लेक्चर में हमने repair का मिसमैच repair वाला पार्ट कंप्लीट किया था। Mismatch repair in prokaryote, mismatch repair in eukaryote हम कवर कर चुके हैं। आज हम नेक्स्ट टॉपिक को लेने जा रहे हैं। जो टॉपिक है हमारा वो है आज हमारा base excision repair. टॉपिक का नाम क्या है? Base excision repair. आज हम टॉपिक पढ़ेंगे हमारे repair सिस्टम वाला, ठीक है। Base excision repair बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, कहाँ काम आता है, कैसे काम आता है, वो हम कवर करेंगे। पहले मैं बेसिक बता देता हूँ कैसे काम करेगा, एंड then हम थोड़ा डिटेल में भी देख लेंगे। देखो सबसे पहले क्या होता है, अगर अपन देखें कोई डीएनए के अंदर, फॉर एग्जांपल लाइक ये देखो फाइव प्राइम एंड है और ये है हमारा थ्री प्राइम एंड, और ये थ्री प्राइम एंड है और ये है फाइव प्राइम एंड। मैंने हमेशा कहा था कि आ, जो एक्सीजन होता है एंड जो एक्सीजन करने का तरीका है वो एकदम यूनिक तरीका होता है, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन करने का तरीका हमेशा यूनिक होगा, ठीक है। लाइगेशन कॉमन है, पॉलीमराइजेशन कॉमन है, बट एक्सीजन एंड आइडेंटिफिकेशन जो प्रोसेस होता है वो बहुत ही यूनिक होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने देखा कि ये फाइव प्राइम एंड है, थ्री प्राइम एंड है, three and five prime end है, डीएनए है। एंड देखो यहाँ पे मैंने लिखा है साइटोसिन, यहाँ रखा है मैंने क्या, ग्वानिन। ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, yes definitely triple hydrogen bonding हो रही है इनके बीच में। अब देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखा कि base excision repair का नाम क्या है, एक पर्टिकुलर बेस को मेरे को रिमूव करना है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखा कि एक म्यूटेशन हुआ जिसका नाम है डी एमाइनेशन। क्या हुआ? डी एमाइनेशन म्यूटेशन हुआ। एंड डी एमाइनेशन होने की वजह से, डी एमाइनेशन होने की वजह से, साइटोसिन का डी एमिनेशन होने की वजह से, as we know that cytosine is converted into uracil. Cytosine किस में कन्वर्ट हो जाएगा? साइटोसिन कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर? यूरेसिल के अंदर। तो अब यूरेसिल एंड ग्वानिन, अब मुझे पता है कि मुझे यूरेसिल को रिमूव करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या लेके आ रहे हैं, सबसे पहले मैं लेके आ रहा हूँ यहाँ पे क्या, यहाँ पे एक एंजाइम जिसका नाम है यूरेसिल डीएनए ग्लाइकोसाइलेज, ग्लाइकोसाइलेज। अब आपको पता है ग्लाइकोसाइलेज क्या करता है, हमें पता है कि शुगर, जो शुगर है एंड नाइट्रोजनस बेस है, यहाँ पे जो नाइट्रोजनस बेस है लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ पे यूरेसिल है और यहाँ पे क्या है हमारा C H two O P and then के आगे बढ़ ऐड होगा लाइक ये फाइव प्राइम एंड। अब हमें यहाँ पे क्या पता है, हमें एच है और इधर क्या है, ये देखो पूरी चैन है, ये थ्री प्राइम, ये मैंने बनाया है इस वाले स्टैंड को। अब यहाँ पे मुझे पता है कि ये जो बॉन्ड है ना, ये वाला जो बॉन्ड है वो क्या है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है एंड glycosidic bond, इसको हम बोलते हैं, अ, mostly beta and glycosidic bond, ठीक है। अब ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, इस ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को, इस ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को ब्रेक करने का काम कौन करेगा, ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम। तो ग्लाइकोसाइलेज जैसे ही बॉन्ड ब्रेक करेगा तो यूरेसिल जो बेस है, नाइट्रोजनस बेस है, वो रिमूव हो रहा है, शुगर एंड फॉस्फेट रिमूव नहीं होंगे। सबसे पहले कौन रिमूव होगा, नाइट्रोजनस बेस। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि ग्लाइकोसाइलेज है, ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम आते ही यहाँ पे हमने क्या देखा, लाइक ये देखो थ्री प्राइम एंड है और ये फाइव प्राइम एंड है। मैं लिख देता हूँ यूरेसिल डीएनए ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम है, तो ये इनिशिएट करेगा repair प्रोसेस को। ये क्या कर रहा है, ये एक तरह से क्लीव करता है, cleave the N glycosidic bond, N glycosidic bond कौन सी साइड पे करेगा, like AP site. AP site क्या होती है बच्चों, एपी साइट का मतलब होता है या तो होगा ए प्यूरिनिक, प्यूरिनिक साइट, या होगा यहाँ पे क्या a pyrimidinic site, a purinic site और we can say a pyrimidine site. अब देखो यहाँ पे हमने देखा जैसे ही ये यूरेसिल रिमूव होगा तो हमें पता है यहाँ पे ग्वानिन है, बट यूरेसिल तो है नहीं। अब सबसे पहले मुझे पता है कि अब यहाँ पर क्या रह गया है, शुगर एंड फॉस्फेट ग्रुप रह गया है। तो मुझे क्या करना है, मुझे एंडोन्यूक्लियस बुलाना है। मुझे क्या करना है, एंडोन्यूक्लियस। एंडोन्यूक्लियस का नाम है एपी एंडोन्यूक्लियस। कौन आएगा, एपी एंडोन्यूक्लियस। एंड यहाँ पे एक और एंजाइम है, क्या नाम है जिसका, फॉस्फो डाई एस्ट्रेज, फॉस्फोडाइएस्टरेज। ये क्या करेगा, रिमूव करेंगे दोनों, remove sugar and phosphate. Sugar and phosphate को क्या करने वाला है, ये क्लीव करने वाले हैं, रिमूव करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने क्या बाहर निकाल दिया, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से लिख सकता हूँ कि लाइक ये मेरा शुगर है एच एंड ओ एच, और यहाँ पे क्या है C H two O P, ये देखो शुगर एंड फॉस्फेट मैंने बाहर निकाल दिया। शुगर फॉस्फेट बाहर निकालने का मतलब है कि यहाँ पे क्या आ गया, एंडोन्यूक्लियस है, बीच में कट लगाएगा, यस इसने कट लगाया, एंड ये थ्री प्राइम एंड है और ये फाइव प्राइम एंड है, और यहाँ पे क्या है, ग्वानिन। अब यहाँ पे क्या चाहिए मुझे, पॉलीमराइजेशन। पॉलीमराइजेशन करने क्या के लिए क्या चाहिए मुझे, पॉलीमरेज चाहिए। तो देखो यहाँ पे हमें पता है कि polymerase beta, polymerase beta in eukaryote, eukaryotes, polymerase beta in eukaryotes and polymerase फर्स्ट सेकंड इन, फर्स्ट ले लो या सेकंड ले लो, इन प्रोकैरियोट्स, ये हम यूज में लेते हैं। अब बताया है हमें कि पॉलीमरेज आने के बाद में प्लस में, प्लस में मैं यहाँ पे ले रहा हूँ क्या, डीएनए लाइगेज एंजाइम, क्योंकि लाइगेज सील भी तो करेगा, DNA ligase enzyme. And now as you know that कि पूरा का पूरा स्ट्रैंड एकदम सही बन गया है। ये देखो cytosine, triple hydrogen bonding and guanine. तो ये हमारा क्या है, Base Excision Repair है। ठीक है, मैं वापस से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ एंड देन वापस से मैं डिटेल में लेता हूँ उसको। देखो Base Excision Repair के अंदर, Base Excision Repair के अंदर आपने क्या देखा, साइटोसिन एंड ग्वानिन की पेयरिंग हो रही थी। एक पर्टिकुलर बेस के अंदर म्यूटेशन हुआ, स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन होता है, म्यूटेशन ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, डीएमिनेशन वाले म्यूटेशन हमेशा स्पॉन्टेनियस टाइप के म्यूटेशन होते हैं। तो डीएमिनेशन होने की वजह से साइटोसिन को रिप्लेस कर दिया यूरेसिल ने। ये स्ट्रक्चर के वाइज मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर चुका हूँ म्यूटेशन के अंदर। ठीक है, तो आप अगर आपको Repair पढ़ना है तो सबसे पहले म्यूटेशन कवर करो कि Repair की जरूरत क्यों पड़ेगी, कोई डैमेज होगा तभी तो, पहले डैमेज तो पढ़ लो तभी तो Repair करोगे। ठीक है, डायरेक्ट Repair पढ़ोगे तो डैमेज समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए, और Repair भी समझ में नहीं आएगा ना अच्छी तरह। तो पहले म्यूटेशन वाले लक्ष्य देखना, फिर एक एक करके Repair वाले देखना। तो देखो cytosine is replaced by uracil, as we know that deamination mutation हुआ है। देन हमने क्या लेकर आए, हम लेकर आए uracil DNA glycosylase which can cleave and glycosidic bond at AP site like a purinic site और a pyrimidinic site. Okay, so after then AP endonuclease and phosphodiesterase remove sugar and phosphate, as we know that. Then uh, DNA polymerase beta in eukaryotes and polymerase first and second in prokaryote with DNA ligase enzyme can seal that uh, part. So यहाँ पे क्या होगा, Repair हो गया। अब ये तो हमने एकदम बुकिश लैंग्वेज टाइप में पढ़ लिया है थोड़ा, अब स्ट्रक्चर वाइज भी पढ़ लेते हैं थोड़ा, स्ट्रक्चर वाइज थोड़ा, क्योंकि हम CSIR के स्टूडेंट हैं तो पता होना चाहिए। क्वेश्चंस यहाँ पे एक तो ये बन सकते हैं कि कौन सी साइट पे क्लीव करता है, तो आप बोल सकते हो एपी साइट पर, a purinic site, a pyrimidinic site. यहाँ पे बोल सकते हैं कि ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम क्लीव करता है क्या, तो आपके पास आ सकता है एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, ठीक है, कोई भी बॉन्ड के बारे में आ सकता है, तो आपको पता होना चाहिए glycosylase bond cleave what, glycosidic bond, and epi endonuclease cleave what, epi endonuclease cleave करेगा आपके, या एपी एंडोन्यूक्लिएज या <coughs> फॉस्फोडाइस्टरेज ये आ, करते हैं क्या, रिमूव शुगर एंड फॉस्फेट को। ये आप क्वेश्चन याद कर लेना, छोटे क्वेश्चन में आते हैं। अब देखो यहाँ पे हम एक थोड़ा डिटेल में भी देख लेते हैं। देखो ये तो मैंने लिया है कि अगर स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन हुआ है तो, बट अगर कोई बेस मॉडिफाइड हो जाए तो उसको कैसे रिमूव करें, तो अभी Base Excision Repair चाहिए। बेस मॉडिफिकेशन लाइक अगर मैं बात करूँ कि देखो मैं अब केस सेकंड लेके देखता हूँ, ये तो very first base excision repair आप यहाँ पे लिख सकते हो केस फर्स्ट।
यहाँ पे आप लिख सकते हो क्या, केस फर्स्ट। आप केस सेकंड लेके देखते हैं अपन और क्या क्या चांसेस हैं। तो देखो केस सेकंड, केस सेकंड क्या है, देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या लिया है, ये देखो ये डीएनए है, ये फाइव प्राइम एंड है, और ये देखो ये थ्री प्राइम एंड है, और ये थ्री प्राइम एंड है, और ये है फाइव प्राइम एंड, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एडेनिन, ग्वानाइन, और यहाँ पे लिख देता हूँ साइटोसिन। कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग होगी यहाँ पे ग्वानाइन, साइटोसिन एंड यहाँ पे होगी थाइमिन, ठीक है। एंड मैंने ग्वानिन को लिया है क्या, मॉडिफाइड, ग्वानिन मॉडिफाइड है, मॉडिफाइड बेस पेयर है। तो मुझे क्या करना है, इसका मिथाइलेशन हो रखा है, तो मैंने क्या किया सबसे पहले, अब देखो सबके बीच में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है, एडेनिन एंड ग्वानिन के बीच में, ग्वानिन साइटोसिन के बीच में, थाइमिन साइटोसिन के बीच में, साइटोसिन ग्वानिन के बीच में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है। तो देखो यहाँ पे ये फाइव प्राइम एंड है और एडेनिन, ये देखो एडेनिन का क्या होगा, थ्री प्राइम ओ एच होगा, तो ये मैंने इसका ओ लिया। एंड then यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ P O C H two double bond O single bond, and then यहाँ पे देखो हम क्या ले रहे हैं, लाइक ये मेरा शुगर एंड, uh, ये देखो ये लो। अब देखो यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, यहाँ पे लाइक, uh, एच, और ये देखो यहाँ पे ग्वानाइन मॉडिफाइड बेस है, एंड यहाँ पे ले रहा हूँ ओ, एंड, uh, ये, ये देखो ये ऐड हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ थ्री प्राइम, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ O P O and then C S two लिख करके मैं साइटोसिन ऐड कर सकता हूँ। अब देखो यहाँ पे हमने क्या देखा, ये ग्वानाइन है ना, ये ग्वानाइन, ये देखो ये ग्वानाइन, ये देखो इसने क्या कर रखा है, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रखी है। किससे, इसने ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रखी है साइटोसिन से, साइटोसिन से ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रखी है। ये रहा फाइव प्राइम एंड और थ्री प्राइम एंड। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे क्या करना है, ये देखो कि केमिकल स्ट्रक्चर वाइज भी हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि सी एस आई लेवल की तैयारी कर रहे हैं, तो थोड़ा बहुत आना चाहिए। B S C M S C वाले बच्चे स्टार्टिंग में जो पढ़ा है उससे भी सफिशिएंट है, उससे भी काम कर सकते हैं, बट हमें नेट की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत आना चाहिए। और देन यहाँ पे हमें पता है कि ओ पी ओ यहाँ पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, यहाँ पे साइटोसिन भी हो गया, ठीक है। अब देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे आएगा ग्लाइको, ग्लाइकोसाइलेज, ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम, ठीक है।
डीएनए ग्लाइकोसाइलेज भी बोल सकते हैं, डीएनए ग्लाइकोसाइलेज। तो डीएनए ग्लाइकोसाइलेज क्या करेगा, ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड है, इसको ब्रेक करने वाला है। लाइक अगर मैं बात करूं, ये देखो मैं लिख देता हूँ, ठीक है, अगर लिखना क्या है मैं यहाँ पे टिक कर देता हूँ, लाइक थोड़ा मेंशन कर देता हूँ। देखो ये वाला बॉन्ड को ब्रेक करेगा। बॉन्ड ब्रेक करने के बाद में एज you know that कि ग्वानिन तो रहेगा नहीं, ग्वानिन तो नहीं रहेगा, तो स्ट्रक्चर क्या होगी? अब ग्वानिन नहीं रहेगा तो ये जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है क्या रहेगी? नहीं, क्योंकि साइटोसिन एंड ग्वानिन की ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग थी, अब ग्वानिन ही नहीं है क्योंकि ब्रेक किया है ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम ने। ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम ने जो एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, कौन सा, ये एन ग्लाइको ग्लाइकोसिडिक जो बॉन्ड है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, इसको ब्रेक किया। N glycosidic N glycosidic bond break by break by DNA glycosylase enzyme. Then आप क्या देखोगे, ये अगर मैं बोलूँ शुगर यूं है तो इसको ऊपर की साइड कर सकता हूँ, लाइक मैं ऐसा स्ट्रक्चर भी बना सकता हूँ ना, लाइक ये फाइव प्राइम और ये एडेनाइन, एडेनिन का three prime O H O P O, then C H two, then C H two and then यहाँ पर देखो, यहाँ पर एच एंड then ये पूरा थ्री प्राइम यहाँ पे आएगा ओ, ठीक है, एंड ये थ्री प्राइम एंड एंड ये मेरा फाइव प्राइम एंड है। एंड यहाँ पर क्या होना होगा, यहाँ पर होगा हमारा लाइक एडेनिन है तो इधर होगा मेरा थाइमिन, इधर थाइमिन भी होगा, ठीक है, और इसने डबल हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर ही रखी होगी। नाउ <coughs> आपको पता है अब कौन आएगा, अब आएगा एपी एंडोन्यूक्लियस। नाउ कौन आया, केमिकल स्ट्रक्चर से समझना थोड़ा आसान होता है। AP endonuclease enzyme. So AP endonuclease enzyme क्या करके जा रहा है, ये देखो, ये एक तरह से शुगर एपी एंडोन्यूक्लियस प्लस कौन आ रहा है, फॉस्फो डाइएस्टरेज, फॉस्फोडाइएस्टरेज एंजाइम, जो रिमूव करेंगे शुगर एंड फॉस्फेट को। शुगर एंड फॉस्फेट को मतलब कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक वाले पार्ट को, ये शुगर एंड फॉस्फेट है, इसको रिमूव करेंगे। शुगर एंड फॉस्फेट रिमूव करने के बाद आप क्या देख रहे हो, लाइक फाइव प्राइम एंड है और लाइक फाइव प्राइम एंड ये एडेनाइन एंड यहाँ पे अपन ने सबसे पहले क्या लिया था, एडेनाइन, ग्वानिन एंड साइटोसिन, ठीक है। तो यहाँ पे साइटोसिन है, यहाँ पे थ्री प्राइम ओ एच है और यहाँ पे थ्री प्राइम है और यहाँ पे देखो ये फाइव प्राइम एंड है और यहाँ पे एडेनिन की कॉम्प्लीमेंट्री थाइमिन है, इसकी क्या है ग्वानाइन है और यहाँ पे क्या था साइटोसिन था, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड। अब मुझे क्या करना है, पॉलीमरेज को लेके आना है। मुझे क्या लेके आना है, पॉलीमरेज को लेके आना है। तो एपी एंडोन्यूक्लिएज एंड फास्फोडाइस्टरेज ने क्या करा था, आपके शुगर को रिमूव कर दिया एंड आपके फॉस्फेट को रिमूव कर दिया। अब यहाँ पे मुझे चाहिए क्या, पॉलीमरेज। तो मेरे को चाहिए polymerase beta in in eukaryotes and polymerase first and second in prokaryotes. So वो क्या करके जाएंगे, ये देखो हमें पता है ये फाइव प्राइम एंड है, ये थ्री प्राइम एंड है, प्लस में मैं लिख देता हूँ यहाँ पे एक साथ ही DNA ligase enzyme, DNA ligase enzyme. तो मुझे पता है अब क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा सील हो जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, adenine, guanine and cytosine phosphodiester bond and इसकी complementary thymine, phosphodiester bond cytosine, phosphodiester bond guanine and ये देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी क्लियर है। तो ये मेरा क्या है, base excision repair है बच्चों। क्या है, base excision repair. अब इसके अंदर भी एपी एंडोन्यूक्लिएज होते हैं ना जो, लाइक ये दो टाइप के होते हैं, मैं लिख देता हूँ देखो, epi endonuclease, epi endonuclease are two types. कितने टाइप के होते हैं, टू टाइप्स के होते हैं। तो टू टाइप्स के कैसे होते हैं, लाइक एक होता है देखो A and B, A and B, एक होता है bi functional, bi functional epi endonuclease, bi functional epi endonuclease. इसके पास में क्या होता है, इसके पास में दो एक्टिविटी होती है, एक तो क्या glycosylase, glycosylase plus endonuclease activity, endonuclease activity. अगर बाई फंक्शनल एपी एंडोन्यूक्लिएज है तो वो ग्लाइकोसाइलेज की तरह भी काम करेगा, ग्लाइकोसाइलिक वाला काम, ग्लाइकोसाइलेज मतलब ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड ब्रेक करने का काम भी वही करेगा और एंडोन्यूक्लिएज का काम भी वही करेगा। और एक होता है क्या, एक होता है mono functional, monofunctional epi endonuclease, monofunctional epi endonuclease. तो मोनोफंक्शनल एपी एंडोन्यूक्लिएज के पास सिर्फ एक ही एक्टिविटी है, तो हम बोल सकते हैं इसके पास कौन सी एक्टिविटी है, एंडोन्यूक्लिएज एक्टिविटी।
क्योंकि एंडोन्यूक्लियस है ना, तो अब ग्लाइकोसाइलेज कोई और आएगा, डीएनए ग्लाइकोसाइलेज अलग है एंड एंडोन्यूक्लियस अलग है, ठीक है। अब एक और चीज़ है बच्चों जो आपको पता होना चाहिए, जो DBT JRF का एग्जाम आ रहा है, सीएसआई का एग्जाम आ रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि इनके अंदर भी क्या होता है, जो एपी एंडोन्यूक्लियस होते हैं, एपी एंडो जो न्यूक्लियस होते हैं, AP endonuclease have both ability, both ability to cleave DNA, ठीक है, बहुत, बहुत ability to cleave DNA, like, like beta elimination, elimination and, and delta elimination, मतलब बीटा एलिमिनेशन भी कर सकता है और डेल्टा एलिमिनेशन भी कर सकता है। अब क्या होता है बीटा एलिमिनेशन, क्या होता है delta elimination? So beta elimination produce what, 5 prime पे फॉस्फेट एंड 3 प्राइम पर OH। But delta elimination produce what, delta elimination produce 3 prime phosphate and 5 prime OH, opposite हो जाता है। तो ये ऐसे भी कट कर सकता है, बीटा एलिमिनेशन भी कर सकता है और डेल्टा एलिमिनेशन भी हो सकता है, कर सकता है। तो ये कुछ एडिशनल नॉलेज होगी जो आपको पता होनी चाहिए। ये हमारा base excision repair एक तरह से कंप्लीट हुआ। इस वाले को केस सेकंड वाले को भी अपन एक बार रिवाइज कर देते हैं। तो केस सेकंड में हमने देखा कि अगर मॉडिफाइड बेस है, मॉडिफाइड बेस है तो इसको भी रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होगा जो कि ब्रेक होगा ग्लाइकोसाइलेज एंजाइम के थ्रू, ठीक है। ये बॉन्ड जो है, जो शुगर एंड, uh, नाइट्रोजनस बेस के बीच में बना हुआ है, वो, वो बैंड मुझे, वो बॉन्ड मुझे ब्रेक करना है with the help of DNA glycosylase enzyme. Then sugar and phosphate is removed by epi endonuclease and phosphodiesterase. Sugar and phosphate is removed by epi endonuclease and phosphodiesterase. After then polymerase beta in eukaryote and polymerase first and second in prokaryote with the help of DNA ligase enzyme seal that DNA and, uh, clear that, uh, this type of corrections. And then हम देखेंगे कि एपी एंडोन्यूक्लिएज भी दो टाइप के होते हैं, like, uh, bifunctional epi endonuclease which have, uh, glycosylase and endonuclease activity, both, both type of activities, and monofunctional epiendonuclease having only endonuclease activity. Epiendonuclease produce what? Two type, uh, elimination, like beta elimination and delta elimination. Beta elimination like 5 prime phosphate and 3 prime OH, and delta elimination 3 prime phosphate and 5 prime, uh, OH. So ये हमारा क्या है, base excision repair का पार्ट है। ये base excision repair हमारा आज कंप्लीट हुआ है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया, कोई प्रॉब्लम नहीं रही हो। अगर इनकेस कोई भी प्रॉब्लम है तो आप क्या कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सअप कैसे भी करके मैसेज कर सकते हो, यूट्यूब पे भी कमेंट, कमेंट करके बता सकते हो आप, ठीक है। एंड, uh, टेलीग्राम ग्रुप आपका ऑलरेडी बना हुआ है, आप उसको भी, uh, ज्वाइन कर सकते हो, life science concepts नाम से ही है।
उसको ज्वाइन करने से फ़ायदा यह भी होगा कि जितने भी लेटेस्ट में आपके पास पोस्ट आई हुई है, लाइक सी सी एम बी में कोई फॉर्म निकले हुए हैं, सी डी आर आई में, आई सी जी ई बी में, एन आई आई के अंदर जितने भी ऑल ओवर जो फॉर्म निकलते हैं वो सारे के सारे वहाँ पोस्ट होते हैं एवरीडे, आप देख सकते हो उसके अंदर। तो वो ग्रुप भी आप, वो इंस्टाग्राम पेज भी आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है, life science concept नाम से ही है, ठीक है। एंड लेक्चर अच्छे लग रहे हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। All the best for your DBT exam and CSIR and SET exam. Bye, take care.